नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TARGET AT 1 में। मैं हूं अमृता और आज हम बात करने वाले हैं उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक भर्ती की latest update के बारे में। तो जाने क्या है आज खास। आज हम जानने वाले हैं हाई कोर्ट की अपील जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ के रिगार्डिंग दी गई थी, उसका रिजल्ट क्या निकल कर आया है और कब होगी उसकी अगली सुनवाई। फिर हम बात करेंगे कि एसटीएफ को मिली एक ऑडियो रिकॉर्डिंग जिसके थ्रू उन्होंने अपनी जांच का दायरा और बढ़ाया। और फाइनली हम बात करेंगे भर्ती रद्द करने की याचिका जो डाली गई थी बंटी पांडे के द्वारा, उसकी सुनवाई कब होगी। तो सबसे पहले बात करते हैं हम अड़सठ हज़ार पाँच सौ की शिक्षक भर्ती की जो सुनवाई थी उसके बारे में। तो गाइस अड़सठ हज़ार पाँच सौ के कई सारे अभ्यर्थी ऐसे थे जिन्हें बाद में भी नियुक्ति नहीं मिली थी और उन्होंने कुछ अपील दायर की थी और फिर हाई कोर्ट पहुंचा था जिला आवंटन का विवाद और जुलाई में हो, होनी थी इसकी सुनवाई। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में जिला आवंटन मामले में एकल पीठ के आदेश के खिलाफ विशेष अपील दाखिल की हुई थी और उसमें 260 दिन की देरी को भी उन्होंने माफ कर दिया है। कोर्ट ने देर से आने के कारण को पर्याप्त मानते हुए अपील को सुनवाई के लिए स्वीकार कर जुलाई के दूसरे हफ्ते में पेश करने का आदेश भी दिया है और यह आदेश न्यायमूर्ति पंकज मित्तल और न्यायमूर्ति यशवंत वर्मा की खंडपीठ में अखिल शेखर भारद्वाज की विशेष अपील पर दायर किया गया था। तो ये थी आपकी अड़सठ हज़ार पाँच सौ की latest update. अब बात करते हैं हम सेकेंड सेकेंड टॉपिक है जो हमारा एसटीएफ की जांच के ऊपर। तो वायरल ऑडियो जो जांच हुई थी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के पास कैंडिडेट्स के मामले में, उसमें एसटीएफ का दायरा बढ़ा। ऐसा क्यों हुआ गाइस? वायरल ऑडियो जांच में शामिल उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में पास कराने के नाम पर पैसों के लेन देन का ऑडियो एसटीएफ को भेजा गया। ये एसटीएफ का ऑडियो एसटीएफ का ऑडियो उन्हीं अभ्यर्थियों ने भेजा था जो इस भर्ती में शामिल थे, जो चयनित थे, और कई सारे ऐसे बच्चे थे जो चयनित नहीं थे लेकिन इस भर्ती में पास हैं। तो उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक भर्ती के पास आ, की परीक्षा में पास करने के नाम पर पैसे के लेन देन का ऑडियो वायरल हुआ और सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने मामले की जांच पर एसटीएफ के आईजी को भेजा। 16 जून को भेजे गए पत्र में सचिव ने लिखा है कि 11 मार्च को महानिदेशक स्कूली शिक्षा ने परीक्षा पास करने के नाम पर पैसे के लेन देन को व्हाट्सएप पर वायरल ऑडियो संदेश की फॉरेंसिक जांच कराने के लिए दोषियों पर कार्यवाही के निर्देश दिए थे। आगे की कार्यवाही 12 मार्च को उन्होंने वायरल ऑडियो की सीडी निदेशक राजकीय विधि विज्ञान प्रयोगशाला लखनऊ को फॉरेंसिक जांच के लिए भेजी गई। और लखनऊ की सॉरी लॉकडाउन के छूट के छूट मिलने पर कार्यालय खुलने के बाद 11 मई को ईमेल से निदेशक राजकीय विधि विज्ञान प्रयोगशाला लखनऊ से फॉरेंसिक जांच की रिपोर्ट देने का अनुरोध किया है और जांच की रिपोर्ट नहीं मिलने पर फिर से 2 जून को ईमेल और रजिस्टर्ड डाक से जांच रिपोर्ट का अनुरोध किया गया है। तो आपको यहाँ पे देखने वाली, समझने वाली चीज़ ये है कि जब आंसर की ऑलरेडी वायरल हो चुकी थी व्हाट्सएप के ऊपर, जब आपका परीक्षा हुआ था 6 जनवरी को 2019 में, उसके बाद फिर जब ये ये सारे आपको जो ऑडियोज़ मिल रहे हैं, जो अभ्यर्थियों ने दिए हैं व्हाट्सएप में तो ये सारी चीज़ें यही दर्शाती हैं कि अगर यही सब चीज़ें उस टाइम हो गई होती है तो आज आपको डेढ़ साल का इंतज़ार नहीं करना पड़ता। फ़िलहाल एसटीएफ को ऑडियो मिल चुकी है और इस ऑडियो को उन्होंने भेजा है आईजी को, जो एसटीएफ के आईजी हैं, और वो इसको, इसका सीडी बना के उन्होंने भेज दिया है सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को, और वो अब इसके खिलाफ जाँच करेंगे और और अब जो दायरा है एसटीएफ का वो बढ़ेगा, यानी कि अब सिर्फ़ आपके प्रयागराज में ही नहीं, कई सारे शहर हैं जिनमें छापा पड़ेगा और बाद में इन्हीं सारी चीज़ों को लेकर के, ऑडियो को लेकर के कई सारे अभ्यर्थियों का नाम शामिल है, वो इसमें आएँगे। और I am sure, I am damn sure guys कि यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको पाँच या छः परसेंट ऐसे अभ्यर्थी मिल जाएँगे जिन्होंने पैसे दे करके एग्ज़ाम में एग्ज़ाम में सम्मिलित हुए थे और चयनित की लिस्ट में उन लोगों का नाम भी होगा। तो ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने काफ़ी मेहनत करी है और चयनित नहीं हो पाए थे किसी कारणवश तो उनके लिए एक थोड़ी सी खुशखबरी है यहाँ पर कि अगर ये सब अभ्यर्थी निकलते हैं तो जिनका पॉइंट समथिंग से डिफरेंस रह जा रहा है चयनित होने में, उन सारे अभ्यर्थी को यहाँ पर मौका मिलेगा इस अभ्यर्थी, इस भर्ती में चयनित होने का दोबारा से। तो अपनी जो उम्मीद है उसको खोना नहीं चाहिए आपको, और अगर ये भर्ती कंप्लीट हो जाती है तो नेक्स्ट वैकेंसी फिर से आएगी, आप वहाँ पर फिर से अप्लाई कर सकते हैं। अगली खबर है गाइस, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सारे अभ्यर्थियों के लिए जो उनहत्तर हज़ार में सम्मिलित है, चयनित है या फिर अचयनित है सभी के लिए, या फिर जिन बच्चों ने यूपी टेट पास करा है उन सारे अभ्यर्थियों के लिए। खबर क्या है, उनहत्तर हज़ार भर्ती में अनियमितता, भ्रष्टाचार, सीबीआई जाँच परीक्षा निरस्त संबंधी याचिका की सुनवाई कल, यानी कि कल डेट पड़ी है और ये याचिका बंटी पांडे जी द्वारा डाली गई थी और आपको पता होगा कि इसके अधिवक्ता अधिवक्ता नूतन ठाकुर ने भी और अमिताभ ठाकुर सर ने भी, दोनों लोगों ने मिलकर इस याचिका में सहयोग किया है और याचिका है सीबीआई की जाँच करवाने के लिए और उनहत्तर हजार भर्ती में अनियमितता यानी भ्रष्टाचार, इन सब संबंधी और ज़्यादातर फोकस किया जाएगा, एम्फेसाइज किया जाएगा परीक्षा रद्द करवाने के लिए। तो गाइज ये एक तरीके से देखा जाए तो सही भी है और एक तरीके से देखा जाए तो गलत भी है। सही इसलिए क्योंकि अगर परीक्षा में बच्चे चयनित हुए हैं और उन्होंने अगर मेहनत से परीक्षा पास करी है तो परीक्षा रद्द हो जाती है, तो उन सबकी मेहनत बेकार चली जाएगी। क्योंकि नेक्स्ट टाइम हो सकता है कि जो डेढ़ सौ में से उन्होंने जो क्वेश्चन किए थे काफ़ी मेहनत करी थी और इस टाइम वो दोबारा उतनी मेहनत ना कर पाए क्योंकि वो अंदर से बिखर चुके होंगे। सेकेंड थिंग is कि अगर बच्चे ने, अगर अभ्यर्थी इसको दूसरे तरीके से देखा जाए तो अगर परीक्षा रद्द हो जाती है तो फ़ायदा ये होगा कि जिन बच्चों ने पैसे देकर यहाँ सिलेक्शन पाया था उनके पैसे वेस्ट हो जाएँगे और वो सेकेंड टाइम पैसे देने से डरेंगे, तो एक सीख मिलेगी उन सभी को। तो आ, कई सारे एस्पेक्ट हैं जिन्हें आप देख सकते हैं यहाँ पर। और तीसरी चीज़ ये है कि हमारी जो कानून व्यवस्था है उस पर सभी को भरोसा रखना चाहिए कि धीरे धीरे सब चीज़ें निकल कर आ रही हैं सामने और एसटीएफ की जांच जो है उसका दायरा बढ़ रहा है। तो कई सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो इसमें पाए जाएंगे दोषी और उनको उनके खिलाफ कार्रवाई भी होगी।
तो गाइज़ ये थी हमारे latest update उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर के। चलिए मिलते हैं एक और वीडियो में आगे चल के, और अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को शेयर करना ना भूलें और इस नोटिफिकेशन बेल को पक्का दबाएँ, क्योंकि इससे आप हमारे द्वारा दी गई latest update को अपने चैनल पे देख सकते हैं। तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त। Bye bye.